आज हम बुद्धि परीक्षणों के बारे में बात करेंगे। जितने भी बुद्धि परीक्षण हुए हैं, चाहे वो बिने साइमन हो, चाहे पोर्ट्रेस भूल भुलैया हो, चाहे आर्मी अल्फ़ा हो, आर्मी बीटा हो, स्टैनफोर्ड बिने परीक्षण हो, वेशलर हो, या फिर शिकागो क्रियात्मक टेस्ट हो, जितने भी परीक्षणों के क्वेश्चन आज तक आपकी हिस्ट्री में Teaching Exams में पूछे गए हैं, उन सभी टेस्ट के बारे में आज हम इस पूरी वीडियो में करेंगे। और इस वीडियो में मैं आप लोगों को ऐसे ऐसे पॉइंट बताऊंगा जो आप लोगों ने ना तो बुक में पढ़े होंगे और जो आपके एग्जाम में डायरेक्टली आते हैं। तो इस पूरी वीडियो को देख लीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो के अंदर आप लोगों के सामने ऐसे ऐसे फैक्ट आएंगे जो बुद्धि परीक्षणों के बारे में आपको नोट डाउन करना तो ज़रूरी है ही। अगर आप नोट डाउन करने में थोड़ा सा आलस मानते हैं तो सुन तो लेंगे ही आप। तो चलिए दोस्त शुरू करते हैं, क्योंकि जो बुद्धि परीक्षण होते हैं वो दो तरीके के होते हैं आपके। पहले होते हैं आपकी व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण और दूसरे होते हैं आपके सामूहिक बुद्धि परीक्षण। इन दोनों के बीच में फ़र्क क्या है या इन दोनों के बीच में समानताएं क्या है, एक एक करके जान लेते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्त, अगर आप लोगों ने हमारी बैक टू स्कूल की एंड्रॉयड एप्लीकेशन को फॉलो नहीं किया है, इंस्टॉल नहीं किया है, तो कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। दस हज़ार से ज़्यादा स्टूडेंट जो है इंस्टॉल कर चुके हैं हमारी एप्लीकेशन को। और आज सब्सक्रिप्शन लिया है कीर्ति सचदेवा और कीर्ति किमी ने, कल लिया था ज्योति ने और भारती ने। तो आप भी सब्सक्रिप्शन ज़रूर लीजिएगा और इस पूरी वीडियो को देखिएगा ताकि कुछ नंबर आप पक्के करके उठ सके। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। बुद्धि परीक्षण दो तरीके के होते हैं। एक तो ऐसा टेस्ट होता है जो किसी एक आदमी का ही लिया जाता है, और दूसरा होता है जिसमें आप एक से ज़्यादा आदमी का टेस्ट एक टाइम पर ले सकते हैं। तो वो टेस्ट जो एक टाइम पर सिर्फ एक आदमी का लिया जाए वो कहलाता है आपका व्यक्तिगत परीक्षा, लेकिन जो एक टाइम पर ज़्यादा आदमियों का आप ले सके वो कहलाती है आपकी सामूहिक परीक्षा। व्यक्तिगत परीक्षा को आप इंडिविजुअलाइज्ड इंटेलिजेंस टेस्ट बोलते हैं और सामूहिक बुद्धि परीक्षा को आप ग्रुप इंटेलिजेंस टेस्ट बोलते हैं। अब देखिए, ये जो टेस्ट होते हैं, चाहे व्यक्तिगत हो चाहे सामूहिक हो, वो दो तरीके के होते हैं। एक तो होते हैं शाब्दिक परीक्षण और दूसरे होते हैं अशाब्दिक परीक्षण। शाब्दिक परीक्षण होते हैं कि जिसमें भाषा का प्रयोग किया जाता है और अशाब्दिक में भाषा का प्रयोग नहीं किया जाता है, क्योंकि कई लोगों को लिखित भाषा नहीं आती है, जैसा कि आपको पता है। तो शाब्दिक और अशाब्दिक ये दो तरीकों के आपके होते हैं। शाब्दिक को बोलते हैं वर्बल और अशाब्दिक को बोलते हैं नॉन वर्बल। तो चाहे व्यक्तिगत हो चाहे सामूहिक हो, ये शाब्दिक और अशाब्दिक दोनों ही होते हैं। और बुद्धि परीक्षण के अंदर व्यक्तिगत परीक्षा जो ली जाती है वो भी बुद्धि के परीक्षण के लिए ली जाती है, और सामूहिक रूप से एक से ज्यादा आदमियों की परीक्षा आप बुद्धि मापने के लिए एक टाइम पर लेते हैं। अब सबसे पहला जो बुद्धि परीक्षण आया वो था व्यक्तिगत रूप से, क्योंकि जब व्यक्तिगत रूप से ही अगर बुद्धि का इंटेलिजेंस का मापन करना नहीं आता तो सामूहिक रूप से आप कैसे कर लोगे। ये तो एक सोचने समझने वाली बात है कि सबसे पहले जो टेस्ट लिया गया बुद्धि परीक्षण लिया गया वो सबसे पहला टेस्ट था व्यक्तिगत परीक्षण, इंडिविजुअलाइज्ड टेस्ट था, और वो टेस्ट था आपका बिने साइमन बुद्धि परीक्षण। क्योंकि सबसे पहला बुद्धि परीक्षण फ्रांस के निवासी अल्फ्रेड बिने ने साइमन की मदद से 1905 में तैयार किया था और इसका नाम था बिने साइमन परीक्षण। इसके अंदर क्वेश्चंस की संख्या थी 30। इसके अंदर अगर आपसे क्वेश्चंस की संख्या पूछे तो 30 थी, और यह सबसे पहला व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण था जो कि शाब्दिक था। कैसा था दोस्त? शाब्दिक था। तो ये तो हुआ हमारा सबसे पुराना जो है व्यक्तिगत शाब्दिक बुद्धि परीक्षण जो था बिने साइमन, जो बनाया था अल्फ्रेड बिने ने सन 1905 में। सबसे इंपॉर्टेंट बात। दूसरी बात जो इस परीक्षण में आपको याद रखने की है वो ये कि इस परीक्षण में जो पहला संशोधन था वो किया गया था 1908 में, फर्स्ट संशोधन, और जो सेकंड संशोधन था वो किया गया था 1912 में, 1911 में और 1912 के बीच में इतना टाइम इसमें लग गया था। अब ये जो बुद्धि परीक्षण था इसमें पहले क्वेश्चंस की संख्या कितनी थी? 30 थी, लेकिन यहां पर 30 से बढ़ाकर सेकंड जो इसका संशोधन हुआ उसमें 59 कर दी। तो आजकल अगर आपसे पूछे कि बिने साइमन परीक्षण के अंदर कितने क्वेश्चन हैं, तो आज के टाइम पे 59 क्वेश्चंस हैं, लेकिन पहले कितने थे? पहले 30 थे, लेकिन 30 से इंक्रीज होकर अब कितने हो गए हैं? 59 हो गए हैं। अब एक चीज आपको और याद रखना है कि 1908 और 1911-12 में इसका संशोधन किया गया, तब तक इसका नाम नहीं बदला था। अब तीसरा जो इसके अंदर इंपॉर्टेंट संशोधन हुआ थर्ड, उस वाले में इसका क्या हो गया, इसका नाम चेंज हो गया। थर्ड वाले में इसका नाम चेंज हुआ था। ये आपको किसी ने नहीं बताया होगा कि इसके अंदर तीन चेंज हुए हैं मेन, वैसे तो कई बार हो चुके हैं लेकिन मेन तीन हुए हैं। और तीसरी बार जब इसका संशोधन हुआ तो इसका नाम बदल दिया गया। अब इसका नाम रख दिया गया क्या, स्टैनफोर्ड बिने। जो बिने साइमन बुद्धि परीक्षण 1905 में था, अब वो 1916 में आकर, कब, 1916 में उसका नाम क्या हो गया, उसका नाम हो गया स्टैनफोर्ड बिने परीक्षण। अब आप बोलेंगे कि ये स्टैनफोर्ड बिने परीक्षण कैसे हो गया, साइमन का नाम हटकर स्टैनफोर्ड का नाम कैसे आ गया? क्योंकि 1916 में स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के अंदर एक अध्यक्ष थे जिनका नाम था टर्मन, उनकी अध्यक्षता में जो ये बिने साइमन परीक्षण था इसको दोबारा से रिवैम्प किया गया, इसीलिए स्टैनफोर्ड बिने परीक्षण नाम आ गया और बिने साइमन जो नाम था वो हट गया। अब जहां पर जो पहले जो है 30 प्रश्न थे, फिर 59 प्रश्न हुए, और करंट में जो है थर्ड हुआ तो मुझे माफ कीजिएगा और क्वेश्चंस ऐड कर दिए गए, अब 90 कर दिए गए। तो 90 है यहां पर एट प्रेजेंट। अगर एट प्रेजेंट की पूछे, मुझसे गलती होगी, मुझे लगा था कि 59 ही होंगे, लेकिन 90 कर दिए थे। अब मुझे याद आया कि थर्ड परीक्षण में जब तीसरी बार इसका नाम चेंज किया गया तो साथ में क्वेश्चंस भी एक्स्ट्रा ऐड करके इसके 90 कर दिए गए थे। ये तो था दोस्तों सबसे पहला व्यक्तिगत शाब्दिक परीक्षण। अब हम सबसे पहले सामूहिक बुद्धि परीक्षण की बात करेंगे, वो कौन सा था? अब देखिए, अगर आपसे पूछे कि सबसे पहला बुद्धि परीक्षण जो व्यक्तिगत और शाब्दिक था तो वो था बिने साइमन। लेकिन जो सबसे पहला सामूहिक बुद्धि परीक्षण था वो था आर्मी अल्फा परीक्षण। सबसे पहला सामूहिक बुद्धि परीक्षण आर्मी अल्फा परीक्षण था, जो कि एक से ज्यादा आदमियों पर एक टाइम पर किया गया बुद्धि परीक्षण था। इस परीक्षण का निर्माण अमेरिका के अंदर किया गया था और जो फर्स्ट वर्ल्ड वार के सैनिक थे और सेना के जो अन्य पदाधिकारी थे उनको चुनने के लिए किया गया था। और इसकी एक लिमिटेशन ये थी कि सिर्फ एजुकेटेड लोगों के ऊपर ही ये प्रयोग किया जाता था और ये कैसा था? सामूहिक। तो याद रखना, आर्मी अल्फा टेस्ट सबसे पहले सामूहिक शाब्दिक बुद्धि परीक्षण था। ये कैसा था? शाब्दिक। जैसे कि व्यक्तिगत परीक्षण शाब्दिक बिने था, वैसे ही सामूहिक शाब्दिक आर्मी अल्फा टेस्ट है। और इसका चुनाव फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में अमेरिका के सैनिक और उनकी सेना के अधिकारियों के चुनाव के लिए किया गया था। अब और काफी टेस्ट आपके रह जाते हैं, जैसे कि यहां पर आपने देखा कि व्यक्तिगत परीक्षणों की अगर हमने बात की तो शाब्दिक के अंदर बिने साइमन परीक्षण है और उसके बाद स्टैनफोर्ड बिने परीक्षण है। स्टैनफोर्ड बिने परीक्षण आपका 1916 में हो गया था थर्ड चेंज में, और ये 1905 में। अब व्यक्तिगत जो अशाब्दिक परीक्षण भी होते हैं, ऐसे बुद्धि परीक्षण जिसके अंदर भाषा का प्रयोग नहीं होता और वो एक टाइम पर एक आदमी के ऊपर लगते हैं, वो होते हैं व्यक्तिगत अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण। और इसके अंदर पहला आपका कौन सा है? पहला है पोर्टियस भूल भुलैया टेस्ट। अब इस टेस्ट के बारे में बात करते हैं, काफी सारे क्वेश्चन यहां से आए हैं पोर्टियस भूल भुलैया टेस्ट से कि ये क्या है। सबसे पहली बात तो आपको ये समझनी होगी कि जो पूर्व ये, ये भूल भुलैया जो टेस्ट है, इसकी पहली बात यहां पर समझे कि ये 3 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए यूज होता है। ये किसके ऊपर लगता है? 3 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए ये यूज होता है। और इस परीक्षण में बालकों को उनकी एज के अनुसार कागज पर बना हुआ भूल भुलैया का एक चित्र दे दिया जाता है और एक पेंसिल दे दी जाती है, और बालक को पेंसिल से उससे उसमें से बाहर निकालने का निशान लगाकर मार्ग अंकित करना पड़ता है। यदि ये प्रयास में असफल होते हैं तो उनकी बुद्धि का विकास उनकी आयु के अनुपात में कम समझा जाता है। आपने देखा होगा कि ऐसे कर करके गोला सा होता है जिसमें से एक बाहर निकलने का रास्ता खोजना होता है, तो ये भूल भुलैया परीक्षण होता है। 3 से 14 वर्ष के बच्चों को दिया जाता है। जो बाहर निकलने के रास्ते को नहीं खोज पाता उसका मतलब है कि वो अपनी एज से थोड़ा सा कम बुद्धिमान है। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट है व्यक्तिगत परीक्षणों में जो अशाब्दिक है वो है वेस्लर वैल्यूब टेस्ट। ये वेस्लर वैल्यूब टेस्ट क्या है? देखिए इस परीक्षण की एज अगर हम देखें तो इसकी एज होगी 10 से 60। ये 10 से 60 साल के एज के आदमियों के ऊपर यूज होता है। जैसे आपका पोर्ट्रियस भूल भुलैया 3 से 14 था, तो वेस्लर जो ये वेस्लर टेस्ट है ये 10 से 60 आयु के व्यक्तियों की परीक्षा लेने के लिए यूज किया जाता है। बाद में इसे संशोधित करके 16 से 60 के वयस्कों के लिए कर दिया गया था। अब ये 10 से 60 पहले किया गया था, लेकिन अगर अब की बात करें अब इसको कर दिया गया है 16 से 60, यानी कि अब 6 साल इसमें से और छीन लिए गए हैं। तो ये दूसरा जो आपके एग्जाम्स में आता है बुद्धि परीक्षण था, जो व्यक्तिगत होकर अशाब्दिक था। ऐसे ही दोस्त जो आपका सामूहिक परीक्षण था उसमें आपने आर्मी अल्फा टेस्ट को तो जो है देख लिया है। अब हम आर्मी अल्फा टेस्ट के अलावा सेना सामान्य वर्गीकरण टेस्ट को भी देख लेते हैं। देखिए इस परीक्षण का निर्माण अमेरिका में सेकंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पर हुआ था। जैसे आर्मी अल्फा टेस्ट का हुआ था first world war, first world war में, जो सेना सामान्य वर्गीकरण टेस्ट है इसका हुआ था सेकंड वर्ल्ड वॉर में। और सेना के जो अलग-अलग विभाग थे उनके सैनिकों का क्लासिफिकेशन करने के लिए इसका जो है निर्माण किया गया था। इस परीक्षण में जो सैनिक थे उनको शब्दावली, गणित और विषय गणना संबंधी तीन समस्याओं का समाधान करना होता था। ये सेना सामान्य वर्गीकरण टेस्ट के बारे में मैं आप लोगों को जो है इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं। अब सामूहिक जो परीक्षा थी उसमें शाब्दिक परीक्षा तो आप समझ गए, आर्मी अल्फा टेस्ट और सेना, सेना सामान्य वर्गीकरण टेस्ट दोनों आप समझ गए। जो आर्मी अल्फा था वो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर और जो सेना सामान्य वर्गीकरण टेस्ट था वो सेकंड वर्ल्ड वॉर में आपका आया, और दोनों के अंदर मैंने आपको बता दिया किस किस तरीके से चीजें होती थी। अब बात कर लेते हैं ऐसे टेस्ट इंटेलिजेंस के जो अशाब्दिक थे, जो शाब्दिक नहीं थे, अशाब्दिक थे। चलिए, यानी कि ऐसे बुद्धि के परीक्षण जो एक से ज्यादा आदमियों के एक टाइम पर लिए जाते थे और, और वो कैसे थे, अशाब्दिक थे। उसमें सबसे पहला है army beta test. Army alpha शाब्दिक और आर्मी बीटा अशाब्दिक, लेकिन आर्मी अल्फा और आर्मी बीटा में सेम चीज क्या है, दोनों के दोनों सामूहिक परीक्षाएं हैं, दोनों के दोनों ग्रुप इंटेलिजेंस टेस्ट है। देखिए आर्मी बीटा टेस्ट की अगर हम बात करें तो इस परीक्षण का निर्माण अमेरिका में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के टाइम पर ही हुआ था, यानी कि आर-, आर्मी अल्फा और आर्मी बीटा दोनों वर्ल्ड वॉर फर्स्ट के टाइम पर ही बने थे। और इसका यूज भी जो है सेना के अलग-अलग जो है पदों के चुनाव के लिए किया गया था। इसका प्रयोग अशिक्षित या अंग्रेजी नहीं जानने वाले लोगों के लिए किया गया था। आपने देखा कि ऐसे लोग जो अंग्रेजी जानते थे, जिनको भाषा का ज्ञान था, उनके लिए शाब्दिक परीक्षा, और ऐसे लोग सेना में जिनको भाषा नहीं आती थी उनके लिए अशाब्दिक कोश। तो देख लीजिए कितना साइंटिफिक तरीके से इंटेलिजेंस टेस्ट लिया गया था, जिसमें हर व्यक्ति के जो है इंडिविजुअल डिफरेंसेस का ध्यान रखा गया।
तो यही फर्क था दोस्त आर्मी अल्फा और आर्मी बीटा में। दोनों के दोनों फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जो है सोल्जर्स के लिए थे, लेकिन जिनको अंग्रेजी आती थी उनके लिए शाब्दिक और जिनको नहीं आती थी उनके लिए शाब्दिक, इसलिए अंग्रेजी वालों को आर्मी अल्फा और जिनको अंग्रेजी नहीं आती उनको आर्मी बीटा। चलिए अब इसके बाद शिकागो क्रियात्मक टेस्ट क्या था। देखिए यह परीक्षण छह वर्ष के बच्चों से लेकर वयस्क तक किया जाता है, यानी कि छह से अठारह साल के उम्र तक जो है ये टेस्ट बुद्धि परीक्षण का लिया जाता है। और इस टेस्ट में जो आकृतियां होती है, जो शेप्स होती हैं, उसके अंदर समानता और असमानता बताते हैं बच्चे। जो चित्रों के अलग-अलग टुकड़े होते हैं उनको जोड़कर पूरा करते हैं, समान वस्तुएं छांटते हैं और इसी तरीके की क्रियाएं इसके अंदर बच्चे करते हैं। तो आज की इस पूरी वीडियो में मुझे नहीं लगता कि पूरे यूट्यूब के अंदर आपको इतना डीपली और आपको इतना प्रिसाइजली किसी ने बताया होगा कि बुद्धि परीक्षण व्यक्तिगत और सामूहिक होते हैं और दोनों के दोनों शाब्दिक और अशाब्दिक होते हैं। व्यक्तिगत में शाब्दिक परीक्षण बिने साइमन और स्टैनफोर्ड बिने, अशाब्दिक पोर्ट्रियस और वेशलर, और और आपके सामूहिक परीक्षण में शाब्दिक देखें तो आर्मी अल्फा और सेना सामान्य वर्गीकरण, और अगर बुद्धि के अंदर सामूहिक परीक्षा के अंदर अशाब्दिक देखें तो आर्मी बीटा और शिकागो क्रियात्मक टेस्ट। मैंने आपको इंटेलिजेंस टेस्ट के दोनों ग्रुप व्यक्तिगत और सामूहिक बताए, शाब्दिक और अशाब्दिक बताए और आठ अलग-अलग टेस्ट भी आपको बता दिए हैं। तो दोस्त इस वीडियो को लाइक करें, दोस्तों तक शेयर करें और नेक्स्ट वीडियो का वेट करें, क्योंकि हमारे चैनल पर CTET की तैयारी तो हो ही रही है, लेकिन अब हमने SUPERTET की भी तैयारी शुरू कर दी है। तो जैसे CTET के लिए आपकी अलग-अलग वीडियोज आएंगी, वैसे ही SUPERTET के साथ साथ CTET दोनों के लिए आपकी वीडियोज आ रही हैं, ऐसा नहीं है सिर्फ एक के लिए आ रही हो। तो दोनों के स्टूडेंट जुड़े हमसे और बैक टू स्कूल की Android APP को इंस्टॉल करके सब्सक्रिप्शन जरूर लें, क्योंकि आपका एग्जाम हंड्रेड परसेंट पार है फिर, और काफी जल्दी SUPERTET के लिए भी अब मैं ऐप में डालने लगा हूं चीजें। ठीक है, टेक केयर, मिलता हूं आप लोगों से, लाइक शेयर करते रहें।